Resolutions हम हर साल बनाते हैं और resolutions हमारे 15 जनवरी तक डिसॉल्व हो जाते हैं। अगर ये resolutions हमारे चलते ही नहीं हैं तो फिर बनाने का क्या फ़ायदा। आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम एक एनालाइज करते हैं कि resolutions fail क्यों होते हैं और क्या हम करें कि ये रिजोल्यूशन हम बनाएं और वो हमारे शत प्रतिशत हमारे वो पूरे भी हो, रियलाइज भी हो। आइए दोस्तों, हम जो resolutions बनाते हैं उसमें हम क्या करते हैं, कुछ विजुअलाइजेशंस करते हैं। ओके दोस्तों, visualisation कर लिया हमने, उनका गोल भी बना लिया, ड्रीम्स भी अपने बिल्कुल आइडेंटिफाई कर लिए और द सीक्रेट के हिसाब से जो भी हमारी लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहती है वो भी हमने फंडामेंटल्स हम कर लेते हैं। इसके बाद एक चीज और हम करते हैं, affirmations, कि उनको बोलते रहिए कि मैं ये प्राप्त कर रहा हूं, मैं ये प्राप्त कर रहा हूं। तो मेरे एक मेंटोर हैं, उन्होंने एक स्टोरी सुनाई थी कि किसी गुरु ने बताया एक शिष्य को कि देखो वो, वो, वो तोते थे, उनको बताया देखो शिकारी आएगा, जाल फैलाएगा और दाना डालेगा, लालच मत करना। तो अब तोते क्या करते हैं, इसको हमेशा याद करते रहते हैं, शिकारी आएगा, जाल फैलाएगा, दाना <laughs> डालेगा, लालच मत करना, फंसना मत। अब शिकारी आता है, दाना डालता है और तोते फंस जाते हैं और तोते अभी भी यही बोल रहे हैं कि शिकारी आएगा, जाल फैलाएगा, दाना डालेगा, लालच मत करना। इसका मतलब affirmations हम बोलते तो रहते हैं कि मैं ये प्राप्त कर रहा हूं, मैं ये प्राप्त करता हूं, लेकिन अगर हम visualisation करते रहें और हम affirmations करते रहे तो क्या हमारे resolutions सत्य होंगे? दोस्तों, यही वो एक पॉइंट है जो सीक्रेट लॉ ऑफ अट्रैक्शन और बहुत सारी थेरेपीज में, बहुत सारी टेक्निक्स में मिसिंग है। वो है दोस्तों एक्शन, वो है बिहेवियर्स। अगर हम अपने एक्शन नहीं करें और बिहेवियर्स को चेंज नहीं करें तो रिजल्ट्स कभी भी चेंज नहीं होंगे, क्योंकि एक सोच से हमारे इमोशंस बन गई और इमोशंस से हमारे बिहेवियर्स बनेंगे। लेकिन अगर वो इमोशंस हमारी सोच के साथ अलाइन नहीं है तो हमारे वो बिहेवियर्स भी नहीं होंगे। दोस्तों, यहां पे वो सीक्रेट यही है कि motivation से कि मुझे वजन कम करना है, मुझे बहुत सारा पैसा कमाना है, मेरे को कैरियर बनाना है, मुझे सेलिब्रिटी बनना है, इस motivation से आप शुरू तो करते हैं, लेकिन आपको कामयाब क्या बनाता है? कामयाब बनाता है आपको आपका डिसिप्लिन, अनुशासन, जो आप हर रोज करते हैं और उस डेली, डेली actions को, डेली बिहेवियर्स को आप रिलीजियसली मॉनिटर करें। हर रोज सुबह उठ के अपने दिन का प्रोग्राम बनाएं, पूरे दिन को आप एक-एक घंटे में उसकी actions को प्लान करें, फॉलो करें and every day end of the day आप पूछे कि मैंने प्लान क्या किया था और मैंने अचीव क्या किया। दोस्तों, अगर इस टेक्निक को आप अगर एक सप्ताह भी करेंगे तो आपका डेली एक्सरे आपके सामने आएगा और जो आप अपने सामने प्लान करते हैं एंड ऑफ द डे आपको यह भी पता चलेगा कि उस प्लानिंग में कोई खामी तो नहीं है, क्या वो सही चल रही है कि नहीं चल रही है। अगर आप अपने लिए एक रिजोल्यूशन बनाएं कि ये मेरे लिए क्यों जरूरी है और माइंड को आप कम से कम 5 रिवॉर्ड्स दिखाएं कि अगर मैंने ये अचीव किया तो मेरी लाइफ में क्या बदलाव आएगा। अगर आपने 5 चीजें बता दी, देखिए कभी आप क्यों 5 बजे उठते हैं? क्योंकि जब माइंड ये कहता है कि अगर मैंने अपनी शुगर को, ब्लड प्रेशर को अब मैं सुबह नहीं उठा तो ये बहुत फैटलिस्टिक हो जाएगा, तो आप 5 बजे उठ भी जाते हैं। तो जब आप रिवॉर्ड्स, जब आपकी जीने की चाह होती है, इसी तरह जब आप मनी अर्न करने की चाह होगी, हेल्थ की चाह होगी, तो वो सुबह आपके बिहेवियर्स होंगे और वो शायद एक जो शार्पनेस होती है, एक ट्रिगरिंग पॉइंट होता है, शायद वो मिस हो रहा है। तो आप अपने थॉट्स को बदलिए, अपना एक गोल जो आपने बनाया है अपने रिजोल्यूशन के लिए उसको स्पेसिफिक बनाइए and give five reasons, five reasons, five rewards to your mind और अपनी एक डेली बिहेवियरल actions की लिस्ट बनाइए और उसको डेली रिव्यू करिए। अब वो 15 जनवरी दोबारा नहीं आना चाहिए जिसमें ये resolutions डिसॉल्व हो जाते हैं। दोस्तों, life can change any time और कभी भी जो एक सूखा पेड़ भी होता है और जब मौसम अच्छा बनता है कहीं से भी लाइफ शुरू हो जाती है। जब छत पर पेड़ उग सकता है तो हमारी लाइफ तो कभी भी बदल सकती है दोस्तों। तो I wish you all the best, I wish you very happy new year and life will change and never be same again. Thank you so much.